वश्कार आपे सभी का स्वागत है तो आज हम फिर से हाजिर है एक और नई डिश के साथ ये उत्तर भारत की एक डिश है इसको कुकर करेले भी कहा जाता है और कुछ लोग परोड़े भी बोलते हैं तो आए शुरू करते हैं ये देखिए ये कुछ ऐसे दिखाई देते हैं इ और ये लाग मुश पाउंडर है लाग मुश पाउंडर है हल्बी है जीरा है और थोड़ी हमने कटी भी प्याज ली है और यह हमने पहले से काड़ के रख लिये थे बसामें यही कुछ सावन चाहिए होगा इसको बनाने के लिए तो आईए बनाना शुरू करते हैं अब और तेल भी गरम लोगया है गरम तेल दे जीरा डाल दिया है और प्याल दाल दिया है अब इसको हल्का ब्राउन होने तक हम तलाएंगे और प्याल से भूम लेंगे अब बहुत ही सिंपल देश है जैसे चाहिए आप अब बना सकते हैं प्राई करके या वैसे किसी और के साथ लेकिन आज हम आपको इसको अकेले भी बनाना सिखा रहे हैं इसमें ग्रेवी भी होगी तहसा होगा नहीं तो यह सूफी बनेगी तो देखते हैं हलका सा प्याल बुन चुका है और हमने इसमें परोड़े डाल दिये हैं आज हमने मसाले को नहीं पुना हम उपर समसाते हैं तो देखे थोड़े से चाय होगे अब इसमें हम भगी डाल देंगे आदा चम में अब आदा चम में लाग मिल्स पाउड़र डालेंगे इसा हुआ आप साबुद भी डाल सकते हैं खरी मिश्ट नमक अपने स्वादन उसाय डाल लीजिएगा आदा चम में नमक डाला है तो फोड़ा से चला देंगे ताकि ये मिश्टर्ण आपस में आपानी से मिक्स हो जाए ये रिखे सब कुस आपस में मिक्स हो गया है एक बात का हमें जान दखना है कि हमें इसको पानी बिल्कुल नहीं डालना है कि हमें इसका पानी जो है और रड़ी जो नैच्रॉल पानी है उसको पोड़ा सा सुखाना है आपस में जो इसको पानी होता है पहले से अज़ये इसको फ्राइ करते रहेंगे अज़विक नियुक्त रखें देते हैं जान मिखिएगा आपनी भिल्कुल नहीं डाला है लेखें अब इसको ढ़ग देते हैं और मद्यमाज पे इसको बने देते हैं बीस मिनट के लिए फिर देखेंगे कैसी बन दी है 15 मिनट हो चुके हैं अब इसको अटा के देख गए तब जी काफी पक चुकी है तब बता रहा है सुनेरा हो क्या है हरे से बीस मिनट हो चुके हैं अब थाली हटा कर देख रहे हैं सब्जी पूरी पक चुकी है थाली हटा कर हम इसको दुबारा से खुले में चटकाएंगे जिससे इसका पानी जो भी और होगा वो दुबारा पूरी तरीके से उड़ जाएगा तकी पानी इसमें जादा होता है हमें दूबारय χास Woah जोब फिशाएं शान बूहारा मैं तो आप देख रहे हैं ईए और पानी हो शुआ है जी चूपित अजरूरी नहीं नहीं था पानी इस नहींसे हंगा तो अन देख सकते हैं सुआ हैं साक्चा पानी फूरा नस्त ठाहा है अब बनके तयार है तो देखिए हमने ये सर्व कर लिया है और हमारी गर्मा गरम परोड़े की सबजी बनकर तयार है आप सभी इसका लाब उठाइए और हम फिर मिलते हैं एक अगरी वीडियो के लिए तब तक के लिए नमस्कार